Hello friends, I hope you all are well. So friends, आज मैं आपके साथ भगवती चरण वर्मा जी के द्वारा लिखित चित्रलेखा उपन्यास के बारे में बताऊंगी और मैं आशा करूंगी कि आपको ये उपन्यास बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वैसे ये उपन्यास जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग भी है, क्योंकि इसके लिए मुझे इतने सारे कमेंट्स आए थे कि मैम प्लीज़ आप चित्रलेखा उपन्यास के बारे में बताइए। तो बस आप लोगों के लिए ही ये चित्रलेखा उपन्यास की वीडियो मैंने बनाई है। तो चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं, पर उससे पहले थोड़ा सा हम इसके पात्रों के बारे में जानते हैं। तो इसमें मुख्य रूप से हम तीन पात्रों के बारे में ही, इन तीन पात्रों पर ही मतलब अगर देखें तो पूरा उपन्यास इन्हीं पर टिका हुआ है। प्रमुख पात्र के रूप में है जैसे चित्रलेखा, इसकी नायिका, बीजगुप्त और कुमारगिरी, इन्हीं तीनों के बारे में और इन्हीं तीनों के आधार पर हम इस पूरे उपन्यास को पढ़ेंगे। तो चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि उपन्यास चित्रलेखा जो है इसको भगवती चरण जी के द्वारा एक उपन्यासकार के रूप में उनको प्रतिष्ठित किया गया था और यह उपन्यास जो है वो मुख्य रूप से पाप और पुण्य की समस्या पर आधारित है। चित्रलेखा की कथा अगर देखें तो ये इस तरीके से प्रारंभ होती है कि जब महाप्रभु रत्नांबर, रत्नांबर जो है वो महाप्रभु होते हैं और उनके दो शिष्य होते हैं, एक श्वेतांक होता है और एक विशालदेव होता है। और इन्हीं दोनों को यह पता लगाने के लिए कहते हैं कहते हैं कि पाप क्या है और पुण्य किसे कहेंगे। रत्नांबर दोनों से कहता है कि तुम्हें संसार में यह ढूंढना होगा जिसके लिए तुम्हें दो लोगों की सहायता की आवश्यकता होगी। एक योगी है जिसका नाम कुमारगिरी है और दूसरा भोगी है जिसका नाम बीजगुप्त है। तो इसमें क्या होता है, जैसे कि महाप्रभु रत्नांबर जी होते हैं वो अपने दो शिष्य श्वेतांक और विशालदेव को भेजते हैं पता लगाने के लिए कि जाओ पाप और पुण्य है क्या, ये तुम्हें पता लगा कर आना है। तो इनके अपने दोनों शिष्य को भेजते हैं दो लोगों के पास, एक को भेजते हैं रत्नांबर के पास और रत्नांबर जिनके शिष्य होते हैं एक को भेजते हैं बीजगुप्त के पास और दूसरे को भेजते हैं कुमारगिरी के पास। इन दोनों को भेजते हैं। कुमारगिरी जो होता है वो भोगी होता है और बीजगुप्त जो होता है वो राजा होता है और इन्हीं दोनों के बारे में इनको पता लगाकर आना। और गुरुदेव ये भी कहते हैं कि तुमको इन दोनों के जीवन स्रोत के साथ ही बहना होगा। महाप्रभु रत्नांबर ने विशालदेव और श्वेतांक के रुचियों को देखते हुए श्वेतांक को बीजगुप्त के पास और विशालदेव को योगी कुमारगिरी के पास भेज दिया। इन दोनों को याद रखिएगा कि जो श्वेतांक होता है उसको बीजगुप्त के पास भेजते हैं और विशालदेव को योगी कुमारगिरी के पास भेज दिया जाता है। रत्नांबर ने उनके जाने से पहले उनसे कहता है कि हम एक वर्ष बाद फिर यहीं मिलेंगे, अब तुम दोनों जाओ और अपना अनुभव प्राप्त करो।
दोनों को वो भेज देते हैं कि जाओ अनुभव प्राप्त करो और एक साल बाद हम सब यहीं पर मुलाकात करेंगे। किंतु ध्यान रहे, इस अनुभव में तुम स्वयं न डूब जाना, क्योंकि तुम्हें बस वहाँ पर पता लगाने के लिए भेजा है कि पाप और पुण्य क्या है। इसका मतलब ये नहीं कि आप स्वयं ही उनकी तरह बन जाएं, आपको बस इस बारे में पता लगाना है। वो दोनों अपने अपने चले जाते हैं अपने अपने रास्ते पर। रत्नांबर के आदेशानुसार श्वेतांक और विशाल देव अपने अपने मार्ग पर चलने को तैयार हो जाते हैं। चलने से पूर्व रत्नांबर उन दोनों को संबोधित करते हुए संक्षेप में बताता है कि कुमारगिरी योगी है और उसका दावा है कि उसने संसार की समस्त वासनाओं पर विजय पाली है। किसने पाली है? कुमारगिरी ने। और ये ऐसा रत्नांबर उनके बारे में बताता है कि इसने समस्त संसार पर विजय पाली है, उसे संसार से विरक्ति है, संसार उसका साधन है और स्वर्ग उसका लक्ष्य है। और वहीं विशाल देव जो है वही तुम्हारा गुरु होगा, विशाल देव वही तुम्हारा गुरु होगा। और इसके विपरीत जो बीजगुप्त है वो भोगी है, उसके हृदय में यौवन की उमंग है और आंखों में मादकता की लाली, उसकी विशाल आटलिकाओं में सारा सुख है, वैभव और उल्लास की तरंगों में वह कैली करता है, ऐश्वर्य ही उसके पास कमी नहीं है। और मतलब अगर देखें तो उसके पास किसी चीज़ की कमी नहीं है, वो उसे हर चीज़ है। और श्वेतांग को वो बीजगुप्त के पास भेजता है, बीजगुप्त, और उसी की सेवा में तुम्हें रहना होगा। महा-, महाप्रभु की आज्ञा मानकर दोनों निकल पड़ते हैं। तो इस तरीके से दोनों अपने अपनी जगह पर चले जाते हैं। श्वेतांक जो होता है वो बीजगुप्त के पास जाता है और विशाल देव जो है वो कुमारगिरी के पास जाता है। अब जब दोनों चलते हैं तो अब दूसरे पड़ाव पे कहानी प्रारंभ होती है। चित्रलेखा 18 वर्ष की आयु में विधवा हो जाती है। फिर उसे कृष्णादित्य नामक युवक से प्रेम हो जाता है और वह गर्भवती हो जाती है, जिसने, अ, जिससे दोनों ही छिपा प्रेम संसार के सामने उनका आ जाता है। त्याज्य और भत्सना यानी कि लज्जा के कारण या लोगों की, अ, मतलब निंदा, लोगों की निंदा की वजह से कृष्ण द्वितीय ने को आत्महत्या करनी पड़ जाती है और वो आत्महत्या कर लेते हैं। इसके बाद चित्रलेखा एक नर्तकी के यहाँ आश्रय ले लेती है, जहाँ उसे एक पुत्र होता है और जो पैदा होते ही संसार छोड़कर चला जाता है। चित्रलेखा जो होती है वो वहीं पर नर्तकी का कार्य करने लगती है और वो इतनी ज़्यादा सुंदर होती है और आकर्षक होती है कि पाटलिपुत्र का जितना भी जन समुदाय होता है उसके कदमों कदमों पर लेटा रहता है। परंतु उसने अपने संयम के तेज से अपनी कांति को बनाए रखा था।
एक दिन वह अपने पेशे के अनुसार अपना नृत्य प्रस्तुत कर रही थी और उस समय बीजगुप्त जो होते हैं वो उसका नृत्य देखने आते हैं। बीजगुप्त पाटलिपुत्र के सुंदर पुरुषों में एक माने जाते थे। बीजगुप्त जो थे वो सामंत थे, यानी राजा थे, और अपने विशाल आटलिकाओं में भोग विलास, मदिरापान और नर्तकियों के नृत्य में, मतलब उन्हीं में वो रुचि रखते थे और उसी में वो डूबे रहते थे। नृत्य करती चित्रलेखा को जब वो नृत्य करती चित्रलेखा को देखते हैं, उसकी दृष्टि उस पर पड़ती है, तो उनको लगता है कि कृष्ण द्वितीय बीजगुप्त के रूप में स्वर्ग से आ गया है, ऐसा चित्रलेखा को अनुभव होता है। और तभी बीजगुप्त की आंखें भी चित्रलेखा से मिल जाती है। जब बीजगुप्त चित्रलेखा पर मोहित हो जाते हैं तो उसे चित्रलेखा से अकेले मिलने का प्रस्ताव रखते हैं। चित्रलेखा ने कहा, मैं वैश्या नहीं हूँ, केवल एक नर्तकी हूँ और मेरा संबंध व्यक्ति से नहीं है, मैं समुदाय में आती हूँ। यह सुनकर बीजगुप्त उदास हो गया। वह स्वयं तो बेचैन था, साथ ही चित्रलेखा के हृदय में भी वही बेचैनी उत्पन्न कर गया। धीरे धीरे दोनों को एक दूसरे से प्रेम हो गया। चित्रलेखा और बीजगुप्त मादकता और भोग विलास में लिप्त हो गए और इसे ही संसार का सुख समझने लगे। बीजगुप्त और चित्रलेखा दोनों ही एक दिन दोनों केली गृह में मादकता और उन्माद में खोए हुए थे और उसी समय वहां रत्नाम्बर, जो श्वेतांबर का शिष्य होता है, वहां पर आता है और श्वेतांक ने प्रवेश किया। रत्नाम्बर के शिष्य श्वेतांक ने प्रवेश किया। वह थोड़ी देर रुके और उन्होंने कहा कि पाटलिपुत्र की सर्वसुंदरी और पवित्र नर्तकी अर्धरात्रि के समय बीजगुप्त के केली गृह में आश्चर्य होता है। बीजगुप्त ने कहा, महाप्रभु रत्नाम्बर के आने का कारण पूछो तो उन्होंने बताया कि मेरे शिष्य ने आज मुझसे प्रश्न पूछा है कि पाप क्या है, जिसका उत्तर देने में मैं असमर्थ हूँ। इसका पता लगाने के लिए ब्रह्मचारी की कुटी उपयुक्त साधन नहीं है, इसलिए मैं तुम्हारी सहायता गुरु दक्षिणा के रूप में लेना चाहता हूँ। संसार के भोग विलास में ही तुम्हारा सही परीक्षण हो सकेगा, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम श्वेतांक को सेवक के रूप में स्वीकार करो और याद रखना, यह तुम्हारा गुरु भाई भी हो सकता है। बीजगुप्त जब ये सब सुनते हैं तो वो रत्नाम्बर की आज्ञा का पालन करते हैं और रत्नाम्बर जो है वो वहाँ से फिर चले जाते हैं। बीजगुप्त चित्रलेखा का श्वेतांक से परिचय कराते हुए कहता है, ध्यान रखो, तुम मेरे सेवक हो और चित्रलेखा मेरी पत्नी के समान है, तो यह तुम्हारी स्वामिनी हुई। इस तरीके से चित्रलेखा से वो कहता, चित्रलेखा के बारे में परिचय देता है। कौन? बीजगुप्त देता है श्वेतांक को।
केली भवन में चित्रलेखा के मादक सौंदर्य को देखकर जो श्वेतांक होता है उसकी आंखें चौंधिया गई थी। श्वेतांक ने जब बीजगुप्त के कहने पर चित्रलेखा को मदिरा का पात्र थमाया तो उसका हाथ नर्तकी यानी चित्रलेखा के हाथ से स्पर्श हो जाता है, जिससे श्वेतांक का पूरा शरीर जो है वो कांप जाता है। उसी दिन बीजगुप्त ने श्वेतांक से चित्रलेखा को उसके भवन तक छोड़ आने का आदेश दिया था। धीरे धीरे यह श्वेतांक का रोज का ही कार्य बन गया था। दूसरी ओर अब हम उनके दूसरे शिष्य की बात करते हैं, जो कुमारगिरी के यहाँ जाता है, जो योगी होता है, उसका क्षेत्र संयम होता है और नियम से बंधा होता है। उसका मानना है कि संयम और नियम से पाप जो है वो दूर हो जाता है। फिर भी वो अपने आचार्य रत्नांबर के कहने पर विशाल देव को पाप का पता लगाने के लिए शिष्य के रूप में स्वीकार कर लेता है। विशाल देव जो होता है, विशाल जो होता है वो देव अपने गुरु कुमारगिरी के जो कुमारगिरी बताए गए सिद्धांत और नियम और संयम के साथ तपस्या करने लगते हैं। इस तरीके से दोनों ही दोनों जगह पर पाप और पुण्य का पता लगाने के लिए विलुप्त हो जाते हैं। एक दिन जब सम्राट चंद्रगुप्त के महल में किसी उत्सव का आयोजन होता है, जहां अनेक जितने भी लोग होते हैं सब लोग उपस्थित होते हैं, उसी उत्सव में योगी कुमारगिरी और चित्रलेखा भी उपस्थित और निमंत्रित होते हैं। जब नृत्य का आयोजन जो होता है वो प्रारंभ होता है, जो चित्रलेखा अपना नृत्य प्रस्तुत करती है, जिसका आकर्षक सौंदर्य देखकर सब मोहित हो उठते हैं। और चित्रलेखा जब नृत्य करना प्रारंभ करती है तो उसकी दृष्टि कुमारगिरी की, तो उसका ध्यान जो है चित्रलेखा का नृत्य करते वक्त कुमारगिरी की तरफ जाता है और उन्हें देखकर उनकी ओर आकृष्ट होती है। तभी कुमारगिरी की दृष्टि भी चित्रलेखा से मिल जाती है। सम्राट की सभा में महामंत्री चाणक्य के द्वारा तर्क वितर्क होता है, जिसमें कुमारगिरी अपने योग और साधना को समूह के समक्ष सिद्ध करते हैं। तभी चित्रलेखा जो होती है वो कुमारगिरी के योग और संयम को समूह के समक्ष पट पलट कर लोगों में उसके प्रति संशय उत्पन्न कर देती है, जिससे कुमारगिरी आहत हो जाता है और चित्रलेखा कुमारगिरी पर पूरी तरह से मोहित हो जाती है। चित्रलेखा पाटलिपुत्र के एक वयोवृद्ध सामंत होते हैं, आर्य श्रेष्ठ मृत्युंजय। उनकी इकलौती कन्या है यशोधरा, जिसका विवाह जो है का प्रस्ताव रखा जाता है, लेकिन बीजगुप्त जो होते हैं ने चित्रलेखा के प्रेम से इनकार कर दिया था। वो जो मृत्युंजय होते हैं वो अपनी पुत्री यशोधरा का विवाह बीजगुप्त से करने के लिए ऐसा आमंत्रण रखते हैं, पर बीजगुप्त जो है वो चित्रलेखा से प्रेम करता है तो उसने इनकार कर दिया।
उसने कहा कि वह केवल एक ही स्त्री से प्रेम करता है और वो है चित्रलेखा। जब यह बात चित्रलेखा को पता चली तो उसने बीजगुप्त का विवाह यशोधरा से करवाने का निश्चय कर लिया और मन ही मन कुमारगिरी के आश्रम जाकर रहने का विचार बना लिया। और इसी समय वह बीजगुप्त को त्यागने और स्वयं कुमारगिरी के आश्रम में जाकर रहने के परिणामों से बिल्कुल अपरिचित थी। और उसने भी क्या किया, फिर बीजगुप्त से यशोधरा के विवाह का प्रस्ताव रख देती है। और बीजगुप्त ने यह भी सुना था कि यशोधरा से विवाह करने में ही तुम्हारा भला हो सकेगा, ऐसा जो है ये चित्रलेखा बीजगुप्त से कहती है और तुम्हारा वंश बढ़ाने के लिए तुम्हें उत्तराधिकारी मिल सकेगा। रहा मेरा प्रश्न, तो मैं कुमारगिरी के आश्रम में जाने का निर्णय ले लिया है, यशो चित्रलेखा जो है वो बीजगुप्त से कहती है। बीजगुप्त ने चित्रलेखा से कहा, मैं केवल तुमसे प्रेम करता हूँ, किसी और की कल्पना और प्रेम मैं नहीं कर सकता। बीजगुप्त की इन बातों को चित्रलेखा ने अनदेखा कर दिया और चित्रलेखा ने कुमारगिरी के आश्रम में जाने के बाद बीजगुप्त को पाटलिपुत्र में न रह पाया और उसने मृत्युंजय की पुत्री के साथ विवाह का प्रस्ताव भी ठुकरा दिया था, क्योंकि चित्रलेखा जो थी वो चली गई थी, पर बीजगुप्त जो था वो मतलब बिना चित्रलेखा के वो नहीं रह पाया था और उसने विवाह का प्रस्ताव भी ठुकरा दिया था। उसने ठुकरा दिया और फिर उसने क्या किया, उसने मृत्युंजय की पुत्री के साथ विवाह का प्रस्ताव ठुकरा दिया था। उसे सारी बातें उसे परेशान करने लगी थी, क्योंकि एक तो उसे चित्रलेखा छोड़कर चली गई थी, उसको विवाह का प्रस्ताव था वो भी उसने ठुकरा दिया था, तो वो बहुत ज़्यादा बेचैन हो गया था। उसने मृत्युंजय के भवन जाकर क्षमा मांगने का निर्णय लिया और श्वेतांक से संदेश भिजवाया, जो श्वेतांबर का शिष्य होता है, जो पाप और पुण्य का पता लगाने आता है, उसी से संदेश भिजवाया। श्वेतांक मृत्युंजय के महल संदेश लेकर पहुंचा तो वहां उनकी पुत्री यशोधरा मिली और उस समय उसके पिता महल में अनुपस्थित थे। और श्वेतांक की दृष्टि जब यशोधरा पर पड़ती है तो यशोधरा सुंदर और आकर्षक थी और उसे देखकर श्वेतांक उसकी ओर आकर्षित होने लगता है और उसी समय यशोधरा के पिता मृत्युंजय आ जाते हैं। मृत्युंजय ने श्वेतांक से आने का कारण पूछा तो श्वेतांक ने कहा कि बीजगुप्त आपसे क्षमा याचना करते हैं और श्वेतांक ने यह भी बताया कि बीजगुप्त कुछ समय के लिए पाटलिपुत्र से बाहर काशी जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? क्योंकि बीजगुप्त इन सारी दुविधाओं से निकलकर अपना कुछ समय एकांत में व्यतीत करना चाहते हैं। यशोधरा ने अपने पिता से कहा, क्यों ना हम भी काशी भ्रमण के लिए जाएं? पिताजी, मैंने भी काशी नहीं देखा है। मृत्युंजय ने श्वेतांक से कहा कि बीजगुप्त से कह देना कि हम भी साथ चल रहे हैं। श्वेतांक ने कहा, ठीक है।
तो श्वेतांक ने बीजगुप्त से जाकर कहा, यशोधरा काशी यात्रा में साथ जाए, लेकिन अपने सीमाओं के कारण वह कुछ नहीं बोल सका, क्योंकि श्वेतांक जो था वो कहीं ना कहीं यशोधरा को पसंद करता था। काशी में कुछ समय व्यतीत करने के बाद बीजगुप्त यशोधरा की तरफ धीरे-धीरे आकर्षित होने लगा। लौटने पर उसने यशोधरा से विवाह का, करने का निर्णय लिया। उसने मन ही मन कहा कि चित्रलेखा ने मुझे छोड़ा है, मैंने चित्रलेखा को नहीं। जब यह प्रस्ताव वह श्वेतांक द्वारा यशोधरा तक भिजवाना चाहता था तो श्वेतांक ने उसे बताया कि यशोधरा से वह स्वयं विवाह करना चाहता है। श्वेतांक ने बीजगुप्त से बताया और यह जानकर बीजगुप्त जो है वो क्रोधित होता है और सोचता है कि यशोधरा से विवाह वही करेगा, श्वेतांक उसका अधिकारी नहीं है। लेकिन बाद में श्वेतांक के मन की पीड़ा जानकर जो बीजगुप्त होता है वो स्वयं ही उसका प्रस्ताव लेकर मृत्युंजय के पास जाते हैं और उसकी तारीफ करते हुए यशोधरा से उसके विवाह का प्रस्ताव रखते हैं। कौन? बीजगुप्त रखता है। मृत्युंजय श्वेतांक के पिताजी से सहपाठी थे और वह उसे अच्छी तरह जानते थे, लेकिन निर्धन होने के कारण, क्योंकि श्वेतांक जो होता है वो निर्धन होता है और निर्धन होने के कारण उन्होंने उससे अपनी बेटी के विवाह का करने से मना कर दिया था। बीजगुप्त ने उससे श्वेतांक को अपना दत्तक पुत्र बन, बीजगुप्त ने क्या किया, श्वेतांक को अपना दत्तक पुत्र स्वीकार कर लिया। लेकिन मृत्युंजय को डर था कि बीजगुप्त की उम्र अभी अधिक नहीं है, यदि उसका विचार जो है अगर वो बदल जाता है और उसने दूसरी शादी कर ली तो उसका खुद का पुत्र होगा और फिर जो ये उत्तराधिकारी जो इसने बनाया है श्वेतांक को, वो तो समाप्त हो जाएगा। जैसे ही ये बात पता चलते ही बीजगुप्त ने अपनी सारी संपत्ति और अपने पद श्वेतांक को दान देने की बात कह दिया था। फिर बड़े धूमधाम के साथ श्वेतांक और यशोधरा का विवाह संपन्न हो जाता है। इधर कुमारगिरी इधर कुमारगिरी का क्या होता है, कुमारगिरी चित्रलेखा पर पूर्ण रूप से मोहित हो जाता है और उसी की वासना में वो में आग में वो जो है वो धधकता रह जाता है। कुमारगिरी जो है वो विचलित हो उठता है और चित्रलेखा से झूठ बोलता है कि अब तो बीजगुप्त का विवाह यशोधरा से हो गया है, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि कहीं चित्रलेखा उसे छोड़कर ना चली जाए और वो, वो उसको जो मतलब उसको पाता है वो, वो कहीं उससे दूर ना हो जाए, इसलिए वो झूठ बोल देता है बीजगुप्त के बारे में कि उसका यशोधरा से विवाह हो गया है और वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ गया है और बीजगुप्त का विवाह हो गया और तुम वहाँ जाओगी तो बीजगुप्त तुम्हें वहाँ से निकाल देगा, तो तुम वहाँ मत जाना। जब यह चित्रलेखा आहत हो जाती है और कुमारगिरी उससे कहता है कि मैं तुमसे प्रेम करता हूँ और तुम मेरे लिए ही तो आई हो यहाँ। चित्रलेखा और कुमारगिरी दोनों वासना में लीन हो जाते हैं और कुमारगिरी का जो संयम है वो नियम टूट जाता है। चित्रलेखा के मन में बीजगुप्त और यशोधरा के विवाह की जो बात होती है उस पर वो विश्वास नहीं होता है।
और इस सच्चाई का पता लगाने के लिए वह विशाल देव विशाल देव को और यशोधरा पता लगाने के लिए बीजगुप्त के पास जो है यशोधरा वो वहाँ पर जो है वो जाती है पता लगाने के लिए, सच्चाई का पता लगाने के लिए विशाल देव को विश्वास में लेकर उसे बीजगुप्त के घर भेजती है, जहाँ श्वेतांक उसे मिलता है। और जो बीजगुप्त होता है वो भी श्वेतांबर का ही शिष्य होता है जो कुमारगिरी के पास जाता है और वो उसी को भेजती है कहाँ पर, उनके महल, बीजगुप्त के महल भेजती है कि जाओ पता लगा कर आओ। और यशोधरा से अपने प्रेम की बात बताता है। उसे यह भी पता चलता है कि बीजगुप्त का प्रेम जो है अब भी चित्रलेखा के लिए जीवित है। विशाल देव से यह जानकारी मिलते ही कुमारगिरी के प्रति उसका क्रोध भड़क उठता है और उसे धिक्कारती हुई वहां से निकल जाती है, लेकिन बीजगुप्त के पास जाने का साहस उसे नहीं हो पाता है। व्यथित चित्रलेखा कुमारगिरी का आश्रम छोड़कर अपने घर चली जाती है और संयमित जीवन जीने लगती है। श्वेतांक जब अपने विवाह के प्रति भोज में शामिल होने के लिए जब उसमें निमंत्रण देने का आता है तो बीजगुप्त यशोधरा और श्वेतांक के विवाह तक तथा बीजगुप्त के भिखारी के रूप में के रूप में देश पर्यटन के लिए निकल चुका होता है। चित्रलेखा उससे रास्ते में मिलती है और उससे अपने भवन चलने के लिए निवेदन करती है। इस समय बीजगुप्त उससे कहता है, चलो चित्रलेखा, संसार में एक तुम्हारी ही बात मैंने नहीं टाली और मुझे जितना गिराना चाहो गिराओ, पर यह वचन दे दो कि तुम मुझे कल नहीं रोकोगी। भवन जाने पर बीजगुप्त से सभी बातें चित्रलेखा बताती है। अपना दुख बताते हुए बीजगुप्त से कहती है, मैं कुमारगिरी की वासना का साधन बन चुकी थी, इसलिए तुम्हारे पास आना नहीं चाहती थी, मुझे क्षमा कर दो। बीजगुप्त हंस पड़ता है और वो चित्रलेखा से कहता है, चित्रलेखा, तुमने बहुत बड़ी भूल की, तुमने मुझसे समझने में भ्रम किया, तुम मुझसे क्षमा मांगती हो। चित्रलेखा, प्रेम स्वयं एक त्याग है, विस्मृति है और प्रेम के प्रांगण में कोई अपराध ही नहीं होता है, फिर क्षमा कैसा? फिर भी यदि तुम कहलाना ही चाहती हो तो मैं कह देता हूँ, मैं तुम्हें क्षमा करता हूँ। बीजगुप्त पुनः जब अपनी यात्रा पर जाने की बात कहता है तो चित्रलेखा अपने धन के साथ रहने का प्रस्ताव रखती है, लेकिन बीजगुप्त अब वैभवपूर्ण जीवन न जीने की बात कहता है। फिर चित्रलेखा भी अपनी सारी धनराशि दान में दे देती है और दोनों भिखारी बनकर निकल पड़ते हैं। इस समय दोनों के चेहरे अत्यंत प्रसन्न थे। इसी तरीके से एक वर्ष जो है वो बीत जाता है, यानी जो रत्नाम्बर के शिष्य होते हैं श्वेतांक और उनके दूसरे शिष्य दोनों को वो जो होते हैं वो दोनों आ जाते हैं। श्वेतांक से पूछा कि बताओ कुमारगिरी और बीजगुप्त में पापी कौन है? तो श्वेतांक कहता है बीजगुप्त त्याग की प्रतिमूर्ति है और देवता है, उनका हृदय विशाल है, जबकि कुमारगिरी पशु है, वह अपने लिए जीवित है, संसार में उसका जीवन व्यर्थ है, वह जीवन के लिए नियमों के प्रतिकूल चल रहा है, अपने सुख के लिए उसने संसार की बाधाओं से मुंह मोड़ लिया है। कुमारगिरी पापी है। दूसरा शिष्य रत्नाम्बर विशालदेव से पूछते हैं, चलो तुम बताओ, योग की दीक्षा भी ले ली है, तुम योगी हो गए हो, अब तुम तो बतलाओ कि कुमारगिरी और बीजगुप्त में पापी कौन है? विशालदेव कहता है, महाप्रभु कुमारगिरी अजीत हैं, उन्होंने ममत्व को वशीभूत कर लिया है, उनकी साधना, उनका ज्ञान और उनकी शक्ति पूर्ण है और बीजगुप्त वासना का दास है, उसका जीवन संसार में घृणित भोग विलास में है, वह पापी है, पापमय संसार का वह मुख्य भाग है। रत्नाम्बर ने विभिन्न परिस्थितियों में रह रहे दोनों अपने शिष्यों से कहा कि संसार में पाप कुछ भी नहीं है, वह केवल मनुष्य के दृष्टिकोण की विषमता का दूसरा नाम है। क्योंकि जिस तरीके से जैसे दोनों ही शिष्य जो थे, जैसे श्वेतांबर के दोनों शिष्य जो थे श्वेतांक और विशालदेव, क्योंकि दोनों ही जिस जिस जगह पर थे, जैसे जैसे इन्वायरमेंट में थे, दोनों ने उसी उसी चीज़ों को ग्रैब किया था। यानी जैसे जो श्वेतांक था वो बीजगुप्त के पास था तो उसने बीजगुप्त की प्रशंसा किया। विशालदेव जो था वो कुमारगिरी के पास था तो उसने कुमारगिरी की प्रशंसा की। तो इसी तरीके से रत्नाम्बर जी कहते हैं कि संसार में पाप कुछ भी नहीं है, वह केवल मनुष्य के दृष्टिकोण की विषमता का दूसरा नाम है। प्रत्येक व्यक्ति एक विशेष प्रकार की मनः प्रवृत्ति लेकर उत्पन्न होता है। प्रत्येक व्यक्ति इस संसार के रंगमंच पर एक अभिनय करने आता है, अपनी मनः प्रवृत्ति से प्रेरित होकर अपने पाठ को दोहराता है। यही मनुष्य का जीवन है। जो कुछ मनुष्य करता है वह उसके स्वभाव के अनुकूल होता है और स्वभाव प्राकृतिक है, अपना स्वामी नहीं है, वह परिस्थितियों का दास है, विवश है, करता नहीं है, वह केवल साधन है। फिर पुण्य और पाप कैसा है? अंत में उन्हें समझाते हुए रत्नाम्बर कहते हैं कि संसार में इसलिए पाप की परिभाषा नहीं हो सकी है और ना हो सकती है, क्योंकि हम ना पाप करते हैं और ना पुण्य करते हैं, हम केवल वह करते हैं जो हमें करना पड़ता है। अंत में उठते हुए उन्होंने कहा कि मेरा मत है, आपका मानना या ना मानना आपके ऊपर निर्भर है, और दोनों शिष्यों को आशीर्वाद देते हुए वहाँ से चले जाते हैं। तो इस तरीके से ये चित्रलेखा उपन्यास जो है वो यहीं पर समाप्त हो जाता है।
तो अब आप मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है पाप और पुण्य, क्योंकि श्वेतांबर जी ने तो पाप और पुण्य को बहुत ही सही ढंग से एकदम अगर कहें कि एक निचोड़ टाइप से और एक बहुत ही व्यवस्थित ढंग से उन्होंने बता दिया कि पाप और पुण्य क्या है। पाप और पुण्य कुछ नहीं है, हम जिस तरीके से जैसे रहते हैं, हम जो कार्य करते हैं, हमारा जैसा जीवन होता है, हम उस परिस्थितियों में अपने आप को ढाल लेते हैं और उस दूसरे वाला जो देखता है उसको, उसको लगता है ये पाप कर रहा है, जबकि वो इंसान के लिए वो पाप नहीं होता है, वो अपना जीवन उसी में खुशी से जीता है। इस तरीके से श्वेतांबर जी ने अपने दोनों शिष्यों को पाप और पुण्य समझाने में महानता हासिल कर ली और इस तरीके से ये उपन्यास यहीं पर समाप्त हो जाता है। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये अच्छा लगा होगा। So thank you so much for see this video. Thank you.